कैसे शिरू करें छोटे स्तर पर डेरी फार्मिंग का बिजनस इस वीजियो में आज हम आपको डेरी फार्मिंग बिजनस के बारे बताएंगे कि कैसे शिरू कर सकते हैं डेरी फार्मिंग बिजनस और किन-किन चीजों का ध्यान रखने की ज़रूरत परती है कैसे आप इस कारोबार को सही तरह से चला सकते हैं, इसकी जरी आप कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं वीडियों में आगे बढ़ने से पहले हमारे चाल्ल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो के अपडेट आप तक पहुंशती रहे चलिए पहले जा लेते हैं कि आखिर क्या है डेरी फार्मिंग डेरी फार्मिंग का समन्ध है दूद और उससे जुड़े प्रोड़क्ट के उत्पादन से इसमें आपको मुखे रूप से डेरी प्रोडक्ट यानि कि वो प्रोडक्ट जो दूद से जुड़े होते हैं मांकिट में बेचने होते हैं आप दूद तो आसानी से अलग-लग पशुट जैसे घाय भैंस से प्राप्त कर सकते हैं पर इससे जुड़े प्रोड़क्ट जैसे दही, खी, आदी के लिए आपको अलग से काम करना पड़ेगा, जिसमें लगता है. इसलिए अगर आप जाएं तो सीधा दूध ही बीट सकते हैं. इस वेपार को आप छोटे, मध्यम और बड़े पैमाने पर शुरू कर सकते हैं. अगर आपके पास जादा संख्या में भैंस या गाय खरीदी के लिए पैसे नहीं है, तो आप कीवल चार भैंसों को रख कर भी ये वेपार खोल सकते हैं. आज इस वीजियो में हम आपको कर लें कि ये अच्छी नस्ल की हों और एक दिन में कम से कम 10 लीटर दूर तो आवश्य दे. कहां से खरीदे भैंस? भारे सरकार द्वारा डेरी फार्म के कारोबार को बढ़ावा देने के लिए कई तरह की मदद की जा रही है. आप भैंस या गाय को सरकार द्वारा बनाए गए एक पोर्टल के जर्य खरीद सकते हैं. इस पोर्टल का लिंक इस प्रकार है. इस लिंक पर जाकर आपको कई नस करने की लागत कि चोटी स्थर्पी डेरी फार्मिंग आप दो पशों से भी शुरू कर सकते हैं इसके लिए सरकार आपकी भरपूर मदद करने के लिए तयार है क्योंकि पशु पालन विभाग इस ओर ज्यादा ध्यान दे रहा है दू देने वाले पशों से टेरी यूनिट सबसीरी मिलती हैं मुख्य चिकत साधिकारी से संपर्क भी कर सकते हैं या दो पशों से डेरी खुली जा सकते हैं सरकारी सबसीरी योजना का लाब उठाकर आप अब देरी घर में खोल सकते हैं इसके लिए बहुत जादा बड़ी जगा की ज़रूरत नहीं है तीन शेट डाल तो आपके पास 100 लिटर दूद हर दिन का हो रहा है दूद की आस्त कीमत 40 रुपे प्रती लीटर होती है जो गर्मियों में बढ़ जाती है तो 40 रुपे प्रती लीटर के हिसाब से आप हर दिन 4,000 कमा सकते हैं जो कि एक अच्छा मुनाफ़ा है 14,000 में से अगर आपने प्रती पशों पर 3,000 खराने पीने पर खर्च कर दिया तब भी आप हर दिन 1,000 कमा लेंगे जो कि एक महीने का 30,000 हो रहा है इतने पैसे शुरुवात में बहुत होते हैं और जैसे जैसे आप बिजनस के बारे में ज़्यादा समझते चाएंगे आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं आप दूप का उत्पादर बढ़ा सकते हैं और इससे ज़्यादा पैसा कमा पाएंगे खाने को क्या दे? जितना अच्छा और पॉश्टी खाना पशु को दिया जाएगा उतना ही अच्छा दूद वो हमको दे पाएगे पशु को भूसा तो देना ही है और साथ ही साथ हरी खास भी देनी होगी पानी अधिक मात्रा में देना ज़रूरी है क्योंकि अगर पशु पानी नहीं पिएगा तो वो अधिक मात्रा में दोद नहीं दे पाएगा देरी फार्म के लिए गाय और भैस खरीतिसे में कुछ खास बातों का ध्यान रखें ये रिफार्म के लिए आप उन्हें नसल की गाय का चुनाव करें जो दूद जादा देती हैं और जैसे की साही वाल ये 15-18 लीटर दूद देती हैं भार पारकर गाय एक दिन में 16-18 लीटर दूद देती हैं आपको सही नसल का चुनाव करना बहुत ही जरूरी होता है तब भी आप अपनी बिजनस में सफलता पा सकते हैं ओके क्रेडिट बिजनस ओके है